Hello my dear students of seventh class. आज मैं आपको आपकी जो बुक है Busy Bee, उसका जो टेंथ चैप्टर है द हेरिटेज ऑफ इंडिया, उसके जो वर्ड मीनिंग्स हैं उनको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। ठीक है, तो किसी बच्चे ने बोला था कि मैम आप स्पेलिंग भी बोला कीजिए। ठीक है, तो ठीक है, मैं वो भी उसकी बात भी सुनूँगी और उसी के अनुसार अपन अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो वर्ड मीनिंग्स हैं इसमें, देखो साउंडेड द थीम, इसका मतलब होता है S O U N D E D sounded, T H E the जो है T H E M E theme है, इसका मतलब होता है कि किसी भी चीज़ की शुरुआत की, ठीक है, स्टार्टिंग की। Timbre, T I M B E R, timbre का मतलब होता है यहाँ पर टोन या बोलने का तरीका, ठीक है। Epitome, E P I T O M E, epitome का मतलब है आदर्श उदाहरण, आदर्श उदाहरण। नेक्स्ट है advocacy, A D V O C A C Y, यानी वकालत, एडवोकेसी मीन्स वकालत। नेक्स्ट मीनिंग है अंडरडॉग। अंडरडॉग का मतलब होता है बच्चों दलित, जिनका दमन किया जाता है, जिनको हमेशा दबा करके रखा जाता है, ऐसे लोग, है ना, जिनको निम्न माना जाता है, underdog, U N D E R under, D O G dog. Antipathy का मतलब होता है बच्चों घृणा, A N T I P A T H Y, antipathy का मतलब होता है घृणा या किसी से नफरत करना। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब है अभूतपूर्व, यानी ऐसा पहले कभी नहीं हुआ, अभूत यानी पहले नहीं हुआ ऐसा पूर्व में, ठीक है। तो unprecedented, U N P R E C E N C E D E N T E D, फिर से एक बार सुन लें, U N P R E C E D E N T E D. Next word है liberation, L I B E R A T I O N, lib sorry liberalism. Liberalism का मतलब है उदारतावाद, ठीक है, उदारवाद या उदारतावाद, ठीक है। पैसिफिज्म, और लिबरलिज्म की स्पेलिंग क्या हो गई, L I B E R A L I S M, pacifism, P A C I F I S M, pacifism का मतलब है बच्चों शांतिवाद। नेक्स्ट है innovator, I double N O V A T O R, यानी इसका मतलब होता है अन्वेषक, मतलब कुछ नई चीज ईजाद करने वाला।
कंजर्वेटिव का मतलब होता है अपरिवर्तनवादी। कंजर्वेटिव यानी जो रूढ़िवादी विचारधाराओं में जो इंसान बंधा रहता है, जो कि चेंज नहीं, परिवर्तन नहीं करना चाहता अपनी लाइफ में, that is called conservative, C O N S E R V A T I V E. Next है इक्वलाइज, इक्वलाइट, इक्वलिटेरियन। इक्वलिटेरियन का मतलब है समान अधिकार रखने वाला। इक्वल यानी समान, इक्वल जो अधिकार है वो रखने वाला। E Q U A L I equal T A R I A N, equalitarian. Next है हायरार्की। हायरार्की का मतलब होता है कोई भी प्रणाली या system. H I E R A R C H Y, hierarchy. Next page पर आते हैं बच्चों हम। इसका है unorthodox, U N O R T H O D O X. Unorthodox का मतलब है अपरंपरागत। देखिए ऑर्थोडॉक्स होता है जो रूढ़िवादी या परंपरागत, जो परंपरा चली आ रही है उसी के अनुसार बिहेव करने वाला होता है ऑर्थोडॉक्स। अब ये अन यहाँ पर जब हमने लगा दिया तो इसका अपोजिट हो गया अनऑर्थोडॉक्स, यानी डॉक्स यानी अपरंपरागत। U N O R T H O D O X. Reformers कहते हैं बच्चों सुधारकों को, ठीक है, जो कि समाज या किसी चीज में सुधार करने वाले होते हैं। R E F O R M E R S, reformers. Stagnation का मतलब है स्थिरता, S T A G N A T I O N. और नेक्स्ट है effete, E double F E T E, effete का मतलब होता है पूर्व घोषणा। अनकन्विंसिंग का मतलब है दुविधा में पड़ा, पड़ा हुआ, यानी जिस जो कि कन्विंस नहीं है, आश्वस्त नहीं है किसी बात के प्रति, कंफ्यूजन है, उसे संकोच है, दुविधा है, that is called unconvincing. Next है फैनेटिकल। फैनेटिकल का मतलब होता है कट्टर। कट्टर यानी कि जो बात उसको करनी है उसी पर अड़ जाना। हम्म? और self conscious, S E L F C O N S C I O U S, self conscious का मतलब होता है संकोची, यानी जो अपने तक ही सीमित रहता है, अपनी बात को दूसरों तक नहीं पहुंचा सकता, उसको संकोच होता है, शर्म आती है, शर्म महसूस होती है, तो that is called self conscious. अब है chauvinism, C H A U V I S M, यहाँ पर चौविज्म ना बोल के इसको शॉविज्म इसका उच्चारण करते हैं, इसीलिए मैंने इसका प्रोनाउंसिएशन भी हिंदी में भी लिखा है। शॉविज्म अंधराष्ट्रीयता को हम शॉविज्म बोलते हैं। फीट का मतलब होता है बच्चों कारनामा, <clears throat> एफ ई ए टी, और सिंथेसिस का मतलब होता है संश्लेषण, यानी किसी चीज को मिलाना, जोड़ना। Assimilating, A double S I M I L A T I N G assimilating का मतलब आत्मसात करना या सम्मिलित करना। Tradition T R A D I T I U N tradition का मतलब होता है परंपरा। और ग्रेशियसनेस का मतलब होता है शान G R A C I O U S N E double S graciousness मतलब शान। और C H A R M charm का मतलब होता है आकर्षण, ये पुराना बहुत ही कॉमन मीनिंग है, ये आप अच्छी तरह से जानते होंगे। चार्म का मतलब आकर्षण। ऑपरेशन का मतलब है अत्याचार या दमन या उत्पीड़न, किसी को दब, वही दबा कर रखना, उस पर उसका शोषण करना, अत्याचार करना, ये कहलाता है oppression O double P R E double S I O N कुछ मीनिंग्स और हैं बच्चों इस चैप्टर के। P E R V A D E pervade यानी व्याप्त होना, ठीक है? व्याप्त होना एक्स्ट्रावेगेंट का मतलब है फिजूल खर्ची। E X T R A extra V A G A N T फालतू में खर्च करना। एक होता है vanish V A N I S H vanish का मतलब होता है डिसअपियर होना यानी गायब होना। हेक्टाटोम्स का मतलब है H E C T A T O M H E C hecatombs sorry hecatombs H E C A T O M B S देखो, एक साथ सौ बैलों की बलि देना। ये कहता है हेकाटोम्स ये कोई पहले प्रथा होती थी जिसमें एक साथ सौ जो बैल होते थे, उनकी बलि चढ़ा दी जाती थी। एक साथ उनको मार दिया जाता था। P Y R E pyre का मतलब होता है बच्चों, चिता, जिसको हम फ्यूनरल पायर कहते हैं हुँ? अंतिम संस्कार जिस पर किया जाता है व्यक्ति को व्यक्ति, किसी भी व्यक्ति का, उसको हम कहते हैं पायर, चिता, ठीक है? ये हो गए आपके इस चैप्टर के वर्ड मीनिंग्स। और देखिए बच्चों, इसमें मैंने कुछ बहुत ही सिंपल, छोटे लेकिन बहुत ही इम्पोर्टेंट मीनिंग्स को लिखा है, जिसमें अक्सर गलती करते हैं बच्चे और चैप्टर के अंदर जब ये आते हैं तो इनमें इनका बहुत महत्व होता है, हैं, और बच्चे इन्हीं को नहीं जानते। देखिए बड़े बड़े मीनिंग सब याद कर लेते हैं छांट छांट के हम्म, कि ये इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं और ये मीनिंग्स हैं, ये हमने याद कर लिए। लेकिन जब छोटे मीनिंग ही नहीं आएँगे तो कैसे सेंटेंस में सेंटेंस लिंक होगा एक दूसरे शब्दों से आ, कैसे सेंटेंस बन पाएगा, वर्ड्स कैसे लिंक होंगे? तो उसके लिए हमने एक और कुछ और एक्स्ट्रा मीनिंग्स को लिखा है, वो मैं आपको बताती हूँ। बहुत सरल हैं लेकिन हो सकता है इनमें से भी बहुत बहुतों को बहुत नहीं आते हों। I means मैं होता है, इसमें बच्चे मिस्टेक करते हैं कि मैं पर भी एक मात्रा लगा देते हैं, लेकिन अपने लिए जो मैं आता है उसमें हमेशा दो मात्राएँ लगाई जाती हैं और फिर डॉट आता है। We means हम, अस मीन्स हमको, यू तुम, योर तुम्हारा, अवर हमारा, देयर यानी उनका, उनकी, उनके। ये अकॉर्डिंग टू सेंटेंस जैसा अर्थ बैठता है उस हिसाब से हम लगाते हैं। अपोस्ट्रोफी एस का मतलब होता है काकी के, और विशेष रूप से ये लिविंग थिंग्स यानी जो जिंदा प्राणी हैं उनके लिए यूज किया जाता है। अदरवाइज हम ऑफ का यूज भी कर सकते हैं। इज का मतलब है, ऑफ का मतलब भी काकी के होता है। इज का मतलब होता है, ये सिंगुलर के लिए यूज होता है। आर का मतलब होता है बच्चों हैं, ये प्लूरल के लिए, और एम का मतलब होता है हूँ, ये अपने लिए यूज होता है, खुद के लिए। वॉज मतलब था, वर मतलब थे, ये पास्ट टेंस में यूज होते हैं। हैज मीन्स होता है रखना, ये सिंगुलर के लिए यूज होगा। Have means रखना, लेकिन ये प्लूरल के लिए यूज होगा। जैसे ही, she, it, कोई एनी नेम, इनके साथ तो हम हैज का यूज करेंगे। लेकिन यदि प्लूरल कोई सब्जेक्ट है, आई भी है, यदि आई के साथ भी हम हैव का यूज करते हैं। आई, we, you, दे वगैरह कोई भी दो व्यक्ति हों, यानी कि प्लूरल बन, बन रहा हो कुल मिला के, तो हम उसके साथ हैव का यूज करते हैं। हेड होता है, हेड का मतलब भी रखना होता है बच्चों, लेकिन ये पास्ट टेंस में यूज होता, यूज होता है, तो इसका अर्थ बन जाता है रखता था, ठीक है। ही होता है वह, ये हम सभी जानते हैं। ही पुल्लिंग के लिए या किसी बॉय इसके पुल्लिंग के लिए यूज किया जाता है। शी का मतलब भी वह होता है, लेकिन ये स्त्रीलिंग के लिए यूज किया जाता है। इट का मतलब होता है बच्चों यह है, और ये और दिस का मतलब भी होता है यह है, सिंगुलर है दिस, लेकिन these, T H E S E, these का मतलब है ये, यानी ये प्लूरल के लिए यूज करेंगे। दैट का मतलब होता है वह, वह सिंगुलर के लिए, those way plural के लिए, ठीक है। ऑफ यानी काकी के अभी हमने बताया था, ऑफ का मतलब भी काकी के होता है। His means उसका, उसकी, उसके, ये प्लूरल के लिए यूज होगा। H E R her means उसका, उसकी, उसके, ये स्त्रीलिंग के लिए यूज होगा, सॉरी उसका, उसकी, उसके, ये पुल्लिंग के लिए यूज होगा, और ये जो है स्त्रीलिंग के लिए यूज होगा। हिम, हिम का मतलब होता है उसको, ये होगा प्लूरल सॉरी पुल्लिंग के लिए यूज, और हर का मतलब भी उसको होता है, लेकिन स्त्रीलिंग में हर हिम, जैसे पुल्लिंग में हिम होता है उसको के लिए, लेकिन स्त्रीलिंग में हर ही होता है उसका के लिए भी और उसको के लिए भी, ठीक है। दोनों के लिए हम हर का ही यूज करेंगे, ये बात बिल्कुल ध्यान में रखनी है आपको। फॉर मीन्स होता है के लिए, एंड और कुछ प्रीपोजिशंस भी इसमें आ गए हैं। अंडर मीन्स नीचे, बिसाइड यानी बगल में, और बिसाइड्स यानी के अतिरिक्त, एक्सेप्ट this, जिस तरह की इसके अतिरिक्त। B E S I D E S, S लगाते ही हमारा अर्थ बदल जाता है। Beside, B E S I D E, beside यानी बगल में, और B E S I D E S besides यानी के अतिरिक्त। ये हो गए। और देखिए टू का मतलब होता है बच्चों को, और फ्रॉम यानी से, अलग होने के अर्थ में, जैसा कि संस्कृत में अपन देखते हैं पंचमी विभक्ति का यूज़ करते हैं अपादान कारक में। तो अलग होने के लिए यूज़ होता है फ्रॉम का। विद ये जो तृतीय विभक्ति है साथ या से, उसकी तरह से यूज़ होता है। बिटवीन यानी होता है दो के बीच में और among A M O N G among का मतलब होता है दो से अधिक के बीच में। बिफोर मीन्स पहले, आफ्टर बाद में, ये सभी जानते हैं। इन फ्रंट ऑफ़ का मतलब होता है सामने के सामने। ऑन मीन्स ऊपर जो चीज़ टच हो रही होती है और उसका अर्थ ऊपर निकलता है या पर निकलता है, उसके लिए हम ऑन का यूज़ करते हैं। इन मीन्स अंदर या में। इन टू का मतलब भी बच्चों में होता है, लेकिन इसके लिए अवस्था गतिशील होनी चाहिए, मूवमेंट होना चाहिए। गतिशील अवस्था के लिए हम इन टू का यूज़ करेंगे। टी डबल ओ टू का मतलब होता है भी, ऑल्सो का मतलब भी होता है भी। आज इसमें, इस वीडियो में हम इतना ही बताएँगे और फिर कभी लगा तो हम नेक्स्ट और भी बहुत सारे एक्स्ट्रा छोटे छोटे meanings होते हैं जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंस रखते हैं, तो हम उनको उसमें बताएँगे। Thanks for watching my videos. और मुझे अब आप लोगों का काफ़ी साथ मिल रहा है। बहुत सारे कुछ लोगों ने मतलब सब्सक्राइब किए हैं, कुछ नए सब्सक्रिप्शंस आए हैं और इनसे मुझे एक किसी भी काम को करने की हिम्मत मिलती है कि मैं फिर से और वीडियो बनाऊं किसी भी टॉपिक पर। तो धन्यवाद बच्चों, और आप लाभ उठाइए। सिंपल सोबर लैंग्वेज आपको मिलेगी हमेशा। Thanks.